ved से लेकर ramayan तक नित्य पर बहुत जोर दिया है। निरंतर मन से स्मरण होना चाहिए। जैसे आप लोगों में बहुत से गृहस्थी लोग दस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा बहुत से बहुत बैठते हैं और कहते हैं पूजा में बैठे हैं, भजन कर रहे हैं। तो पहले तो वो भजन ही गलत करते हैं, क्योंकि वो किताब उताब पढ़ करके कुछ माला वाला जप के भजन करते हैं लोग। 99.9% उनके गुरु ही ऐसे हैं, उन्होंने यही बता दिया, दस माला फेर लेना, हनुमान चालीसा पढ़ लेना। लेकिन सही भजन जो करने वाले हैं वे भी एक घंटा, आधा घंटा, अरे भाई हम गृहस्थी हैं, हमारे पास इतना समय कहाँ है कि नित्य करें, निरंतर करें। ठीक है, नथिंग से समथिंग अच्छा है, आधा घंटा ही कर रहे हो बहुत है, लेकिन इससे भगवत प्राप्ति नहीं होगी। थोड़ा सा मैल धुलेगा, बहुत गहरा मैल है अंतःकरण पर, अनंत पापों का। तो एक बार कपड़ा धोने से वो सफेद नहीं होगा, बार बार साबुन लगाना होगा, धोना होगा। इसलिए नित्य कहा है। नंबर दो, जैसे हमने कपड़े को धोया एक बार तो थोड़ी मैल धुली, और फिर डुबो दिया गंदगी में, तो वो धोया न धोया बराबर हो गया। जैसे हमने मन में भगवान को, गुरु को ला करके मन को शुद्ध किया थोड़ी मात्रा में, और फिर उस माँ बाप, बेटा, स्त्री, पति या संसार के राग द्वेष में उसी मन को लगा रहे हैं दिन भर, सर्विस हो, व्यापार हो, कोई भी काम हो, मन गंदा होता जा रहा है, तो वो एक घंटे का धोना और तेईस घंटे का बिगाड़ना, तो फिर क्या होगा परिणाम सोचो।
इसलिए नित्य कहा। देखिए, अरणि मंथन होता है यज्ञ में। अरणि एक लकड़ी होती है, उसमें सबसे ज़्यादा आग होती है। तो अगर दो लकड़ी को रगड़ो थोड़ी देर तो आग निकल जाती है उससे। जैसे चकमक पत्थर से, जैसे माचिस के ऊपर मसाला लगा होता है और एक काड़ी होती है, उसको एक बार, दो बार, बहुत से बहुत करो तो आग निकल पड़ती है। तो वैसे ही अगर हमने एक बार लकड़ी को रगड़ा और फिर रख दिया, तो अब उसका जो टेम्परेचर आया था उस पर ठंडक ने अधिकार कर लिया। अब फिर दस मिनट बाद एक बार रगड़ दिया तो लकड़ी कट जाएगी, आग नहीं निकलेगी। आग तब निकलेगी जब लगातार रगड़ो, तो टेम्परेचर उसमें आता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, तो आग पैदा हो जाएगी। ऐसे ही मन है, इस पर जब तक लगातार हरि गुरु न आवे, बार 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 बार, तो ये शुद्ध नहीं होता, क्योंकि अशुद्धि भी आती जा रही है। हम उसको संसार में गंदगी में डुबो रहे हैं। इसलिए नंबर दो है नित्य, हरि गुरु भाजु नित्य। तो फिर साहब बुढ़ापे में करेंगे, जब भी करो नित्य करना होगा।